हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो एबी क्लासेज फ्रेंट्स आज का सब्जेक्ट है और्टो मोवाइल इंजिनियरिंग जिसका एक चेप्टर है सस्पेंशन सिस्टम उसके अंदर आज मैं समझाने वाला हूँ टेली स्कॉपिक सौक एबजर्बर यादी फ्रेंट्स आप टेली स्क वीडियो डाल चुका हूँ यदि आप आज देखना चाहेते हैं तो उसके लिए हमने एक प्लेलिस्ट बना रखिए है और टो मोवाइल इंजिनियरिंग के नाम से उसमें जाकर आप देख सकते हैं ऐसे फ्रेंट्स हमारे जिनोंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नह सकें अब फ्रेंट्स स्टाट करते हैं आज का वीडियो तो सामने सबसे पहले जो इसक्रीन पर आपको देख रहा है उसको मैं समझा देता हूँ यहां पर एक डाइग्राम बना हुआ है जो कि आपको एक्जाम में बनाना है इधर राइट साइट में डाइग्राम देख रह रहा हूँ सिर्फ आपको धान से सुनना है और समाईना है यहां पर तीन बर्ड दिये हुए है टैली स्कॉपिक, सौक, एबजर्बर जो पहला बर्ड है टैली स्कॉपिक तो इस जो सौक एबजर्बर है उसको टैली स्कॉपिक क्यों बूलती है क्योंकि फ्रेंट्स इसकी ज स्क anda आगया हुगा सिर्फ इसले यह लिया लिए घया है कि यह क्योंकि दिखता है टेलिस्कोब की तरह इसले Such को पुला जाता है टेलिस्कॉपिक सौकर्पन डावगा तो का मतला होता है जहटकी कहता है estáid kem rejection का मतला होता है जो मतला जहते लगते मैंने बता है suspension system का एक टाइपस होता है कौनसा जो shock absorber shock absorber भी different types के होते हैं जिसमें mechanical shock absorber होते ही hydraulic shock absorber होते हैं तो जो hydraulic shock absorber होते हैं उसका एक टाइपस है telescopic shock absorber तो पहला बड़ के समझे में आया जो telescopic shock absorber है वह hydraulic shock absorber का टाइप है बन्दब telescopic shock absorber भी hydraulic की सिद्धन पर काम करेगा इतना समझ में आ गया होगा क्योंकि hydraulic shock absorber का टाइप से telescopic shock absorber अब फ्रेंट्स यहाँ पर एक animation diagram है उसकी तुरू थोड़ा सा समझते हैं तो आपने जो भी बाइक चलाते हों वहाँ पर देखा होगा यह आंगे इस तरह एका लगा रहा है ठीक है जो कि hydraulic shock absorber में absorber है उनमें सबसे ज़्यादा telescopic shock absorber का यूज के रहा है तो ऐसा आपने देखा होगा लेकिन यह देखने से आपको पता चल जाया है कि हम क्या समझना चाहरा है और क्या पढ़ाना चाहरा हूं सिर्फ इसलिए मैं animation diagram देखाता हूं लेकिन तो कि वीडियो में maximum theory exam के purpose से बनाता हूं तो theory उसी purpose से हम समझते हैं यहां पर हमने कुछ theory लिख रखी जिसको आपको पढ़ने के लिए आप English medium से हो या पर Hindi medium से हो इसको पढ़ लेंगे तो आप अपनी बासा में लिख सके यहां पर जो लिखा हुआ है यहां पर इसकी जो बनावट है उसके बारे में लिखा हुआ है फिर इसकी बर्किंग भी नीचे में समझाओं सबसे पहले यहां समझते हैं कि इस टाइब का बना है तो आपको यहां पर दिख रहा होगा सबसे पहले बाड़ में लिखा होगा है यहां पर दो सिलिंडर यूज की है इतने दो सिलिंडर एक N सिलिंडर है एक M सिलिंडर है और दोनों एक दूसरी के अंदर रहते हैं जैसे कि दोनों इस तरह लगे रहते हैं कि इनकी बीच में थोड़ी सी जगाय देख रहे हैं यहाँ पर जिलू कलर का है वो M सिलिंडर रहो रहा है यहाँ पर जो हमारा फिलूड होता हुआ है जब M सिलिंडर से निकल के बाहर आता तो इनके बीच में चला जाता है ठीक है तो इतना आपको समझ में आगया हुआ अब इसके अंदर और दूसरा combination क्या है जो M cylinder है उसके नीचे side देखेंगे तो दो bulb बने हुए जो small a देख रहा होगा जो हमारा small b देख रहा होगा पिष्टन के अंदर भी दो passage बने जाते हैं जो दो जगाए पर ऐसी बने जाते हैं जिसके अंदर जो capital A देख रहा हुआ capital B देख रहा हुआ जिसके अंदर से भी fluid होगा अंदर बाहर जा सब्सक्राइब M सिलिंडर के अंदर क्या भर रहता है फ्लूट भर रहता है अब देख ऊपर नीचे की बात करते हैं तो जो उपर का हिस्सा है हो चैसिस फ्लेम से लगा रहता है और नीचे कहसा है जो हमारी बील से connect रहता है यह दोनों ही जो जगाए जो बॉल्व बने रहते हैं उसके उप स्मौल भी से ठीक है ओईल चेंबर यहां पर देख रहा होगा जो मैं बता चुक हो अल्रेडी के ओईल इसमें यूज काते हो सिलिंडर भी बता चुक हो इतना आपको इसका कंस्ट्रक्शन पूरा समझ में आगया होगा है नहीं समझ में आता है मीरी बासा तो आप यहां से इसकी जो बनावाट है कौन कौन से पार्स यूज के गाए यह आपको समझ में आगया है अब यह बर्क कैसे करता इसको आपन समझते हैं तो यहां पर यह डाइग्राम मना हुए जो मैंने उपर बताया हुआ था उसी की बर्किंग बताएंगे यहां पर आमने सारे पॉंट लिख दिये हैं यहां पर आपको नहीं दिख रहा होगा जो हमारे यहां पर की वीडियो के बएसे इसको जब मैं उपर करूँगा तो नीचे पॉंड भी पढ़ने में आपको आ जाएंगे नॉर्मल इसको पढ़कर भी समझ सकते हैं लेकिन हम भी समझा देंगे तो जब गारी चलती है तो जो ब्रेकर होता है ब्रेकर मनला उबरी होई जमिजब उस पर जाती है जो भी हमारे शे वर के निच्चे वाल प्र पिश्टन होगा, नीचे की और दबती है लौल भी बना होगा तो आप देख रहे हैं उन्हें आपट जो भी बना हुगा यूध से यूट गौल थी जब A क्लोड हो जाएगा और जब वायल क्या होगा इस पैसे से जो हमारा A बना हुगा है इस से उपर की उड़ जाएगा ये वाला बॉल्ब ओपन हो जाता है तो हमारा क्या होता है जब जब हमारा वार वाली जगह रहती है तो पिश्टन उपर से नीचे की और मूब करता है वी वाला बॉल जाता है और ए वाला ओपर रहता है जो हमारा वाल भर रहता है उपर की और जाता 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 नीचे फुटबॉल लगाते हैं फुटबॉल में लिखा हुआ है इसके पैसे कारण क्या होता है जो हमारा ये वाला जो हमारा पैसे दिख रहा है इसके अंदर से क्या होता है ये वाला तो बखलू रहाता है भी वाला लेकर ए से अंदर की बाहन निकलने कारण क्या होता है जो जो पैसे नीचे बना देते फुटबाल उससे निकल करका इसके अंदर भार जाए जिससे कि इस मुत्तरिग्य से बर्किंग होती रहे तो आपको पैसे दोनों के M और N सिरंडर के यूट किये गए और इनके बीच में जगाए क्यों छोड़े गई यह समझे में आगया होगा जो हमारा एक्स्ट्रा वाइल है जो इसके उपर से खिलो होगे एक्स्ट्रा जाएगा वो इस बॉल्ब के तुरू इन दोनों के बीच में समा सके या आसा इसलिए इनके बीच में जगाए यूच किया ठीके इस दोरन क्या होता आप जिल जैसे ही लेकिन जब गड़ों में गड़ों में जाती घाड़ी उसमें क्या होता उसमें क्या होता पिष्टन नीचे से उपर की उर जाती है तो इस पर प्रेसर पड़ेगा उसमें क्या होता जब उपर की उर जाएगी तो इस वाल की काना जिए वाल किलोज जाता हो वी वाला ओपन होगा तो इस से क्या होगा इसका ऑपन होगा तो यह क्या होगा वाल इसका व won और ऑपर चृंडर के अंदर अब बात करते हैं अब बात करते हुआ है अब फ्रसी नीचे वाले पॉइंटे उनको पढ़के आप ऑप समझ सकते हैं और इनको नोड decay ख्यात रखतें जो भी हिंदी में लखा हुआ है याद हम एप लिखेंट अपनी बास्त है को अपनी बासा में इसको लिखने सिर्फ पॉइंट है इसले लिखें मैंने जिससे आप आसानी से पढ़कर समझ सके हैं यह मैंने बता है, जो क्या होती है, जब जैसे यह जटके लगती है छ मनदा कहती है क्या हो होता है उस मोशन में उस अनर्जी का यूज कर दिता है उस मोशन में बूतर होथा हुआ होता है क्या होता है रूंट вый तो उसमें जैसे बैस संहोने वाला होता है। इस्तों इनरजी क्वान यूज कर लेता है, फिल यूज कर लेता है, वह उसको किसम ह ह atrás कर लिता है? heat energy में और वह हो खितम कर लेता है। इस तरह क्या होता ह? हमारे जो भी गारी है जहएगी जहएगी जह तो पीछे बेटा जो भी फ्रेसंटर होता उसमें भी पहसारी जहाँकी लगें तो आपको समझ में आ गया होगा कि स्प्रिंग के अंदर हम और एपजर्वर का यूज क्यों करते हैं तो आप इस डाइगरम को बनाके जो भी हमने उपर इससे पहले जो वीडियो मैंने डाला था सौक एबजर्वर विथ राइगरम एक्सप्रेंग करिए उसमें डेपनेशन वगार लगी है और मैंने समझाए भी ता सौक एबजर्वर पूरा डिटेल में उसको भी देख्के आप और अच्छे समझ सकते हैं यहाँ पर सिर्प टेल